नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल home science में, जिसमें मैं आज आप सबको पढ़ाने वाली हूँ ma2ndyearhomescience। और आप सबका पेपर फोर है। आप सबको पता है पेपर फोर क्या है, सांख्यिकीमेंअनुसंधानपद्धति। जी हाँ, आप सबका क्या है, सांख्यिकीमेंअनुसंधानपद्धति। तो आज मैंने सांख्यिकीमेंअनुसंधानपद्धति से यह जो प्रश्न लिया है आप सबके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। इसके लास्ट में मैंने प्रतिदर्श के बारे में बताया है, जो बच्चों आपके पेपर में, आपके मॉडल पेपर में भी है, आपके पेपर में आ चुका है। तो बच्चों उस प्रश्न को आप सब अवश्य ध्यान से समझना। तो आगे बढ़ते हैं बच्चों। अभी तक जिन बच्चों ने वीडियो को शेयर नहीं किया, शेयर कर दें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो बच्चों आप सब वीडियो को लाइक करते चलें और लाइक कर दें। अगर वीडियो पसंद आता है आपके टीचर का तो ज़रूर लाइक कर दिया करें। और लाइक के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्या है बच्चों प्रश्न, बहुलांक को परिभाषित करते हुए इसकी सीमाओं व उपयोग का उल्लेख कीजिए। बच्चों आप सब कमेंट करते रहते हैं, मैम आपकी वॉइस क्लियर नहीं आ रही। वॉइस तो क्लियर होती है पर आवाज़ स्लो है, इसके लिए आप सबसे मैं माफ़ी मांगती हूँ। पर आप सब एयरफोन लगाकर बाहर की आवाज़ों को ना ध्यान देते हुए सिर्फ मेरी आवाज़ पर फोकस करेंगे तो आप सबको बहुत आसानी से समझ में आएगा। तो आप सब एयरफोन भी लगा सकते हैं बच्चों। तो देखते हैं क्या है गैरेट के अनुसार। गैरेट ने परिभाषा क्या दी है बहुलांक की। आप सबको पता है बहुलांक तो आप सब मैथ में हल कर चुके हैं, बहुत नॉर्मली आप सब बहुलांक कर लेंगे, लेकिन आप सबको home science में सांख्यिकी एवं पद्धति में कैसे आप सबको सुव्यवस्थित ढंग से इसे लिखना भी पड़ेगा। तो आप कैसे लिखेंगी और कैसे इसकी परिभाषा को परिभाषित करेंगी, कैसे दर्शाएंगी, ये सब जानने के लिए आप सब ज़रूर रिवीजन करते रहें और अपनी पढ़ाई पर फोकस करें। और देखते क्या है, जो गैरेट हैं इनके अनुसार गैरेट ने कहा था कि किसी भी आवृत्ति वितरण में बहुलांक वह मान है जो कोई भी आवृत्ति होता है। मैंने आवृत्ति पर एक वीडियो बनाया था आवृत्ति वितरण पर, तो जो बच्चे वो वीडियो नहीं देखे हैं वो मैं वीडियो में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से जा कर के देख सकते हैं। तो जैसा कि किसी भी आवृत्ति वितरण में बहुलांक वह मान है जिसकी पुनरावृत्ति सबसे अधिक बार होती है। क्या होती है? बहुलांक का मान वह मान कहलाता है जिसकी सबसे अधिक बार पुनरावृत्ति अर्थात बार बार वो शब्द आता है, वो अंक आता है। जिसका इसका संकेत चिन्ह क्या है बच्चों, यम ओ है। याद कर लेना, नोट कर लेना, इसका संकेत चिन्ह यम ओ है। ओके, बहुलांक केंद्रीय प्रवृत्ति का विश्वसनीय मापक नहीं है। अगर देखा जाए तो जो बहुलांक होता है वो केंद्रीय प्रवृत्ति के लिए बहुत ही विश्वसनीय मापक नहीं है, क्योंकि इसकी गणना अपेक्षाकृत अधिक सरल होती है, बहुत इजी होती है इसकी गणना। कोई भी बच्चा भी बहुलांक को लगा सकता है, बहुत इजी सवाल होता है बहुलांक का। और अव्यवस्थित अंक सामग्री में कभी-कभी एक से अधिक बहुलांक हो जाते हैं। जैसे अव्यवस्थित क्रम संख्या होती है, सामग्री होती है, उसमें कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि एक से अधिक बहुलांक हो जाते हैं। व्यवहारिक क्षेत्र में यह अधिक उपयोगी होता है। इसे अगर अंकों के क्षेत्र में उतना तो परफेक्ट नहीं है, लेकिन हमारे व्यवहारिक क्षेत्र में यह बहुत ही उपयोगी होता है। जैसे फैशन के क्षेत्र में हुआ और अध्ययन के लिए अधिकतर इसी माप का प्रयोग किया जाता है। अब हम लोग देखते हैं इसकी सीमाएँ, बहुलांक की सीमाएँ। केंद्रीय प्रवृत्ति के अन्य मापों को अपेक्षा यह कम शुद्ध माप है। उपयोग, इसका प्रयोग तभी करना चाहिए जब केवल निरीक्षण से ही केंद्रीय प्रवृत्ति का पता लगाना हो। इसका प्रयोग बच्चों कब करना चाहिए? जब किसी केवल निरीक्षण से ही केंद्रीय प्रवृत्ति का पता लगाना हो। नेक्स्ट है, जब सबसे लोकप्रिय फैशन या उस क्षेत्र से संबंधित समस्या का अध्ययन करना हो। उसके बाद है, जब वितरण में कुछ प्राप्तांक छूट गए हों तब हम बहुलांक की सीमाओं का प्रयोग करते हैं। अब हम लोग इसकी विशेषता के बारे में जानते हैं। क्या है विशेषता मध्यांक की? जी हाँ बच्चों, मध्यांक भी बहुत महत्वपूर्ण है और मध्यांक आप सब अच्छे से समझना बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपके पेपर में भी आ सकता है। मध्यांक की विशेषताओं व सीमाओं का वर्णन कीजिए। मध्यांक वितरण का मध्य बिंदु होता है। जैसा मध्यांक में क्या होता है, जो वितरण एक संख्या दी रहती है उसके बीच का जो बिंदु होता है वही क्या कहलाता है, मध्यांक कहलाता है। अतः वितरण के आधे प्राप्तांक इसके ऊपर एवं आधे इसके नीचे होते हैं। जितने प्राप्तांक होंगे उसमें से आधे प्राप्तांक बच्चों वो नीचे होते हैं और आधे ऊपर होते हैं। जब वितरण असामान्य अथवा विषम हो जाए, जब वितरण जो होता है, आवृत वितरण जो होता है वो असामान्य हो जाता है और विषम हो जाता है, तो क्या होता है बच्चों, मध्यांक का प्रयोग अधिक उपयुक्त होता है। तो उस समय मध्यांक का प्रयोग बहुत ही उपयुक्त होता है, इससे ज्ञात हो जाता है, आप मध्य बिंदु को ज्ञात सक-, ज्ञात कर सकते हैं। नेक्स्ट है, जब ग्राफ वितरण अपूर्ण व अंतिम छोर वाला हो। जब आपका ग्राफ वितरण, जैसे मैंने ग्राफ वितरण पर भी वीडियो बनाया था जो आप सब जाके देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में, तो मध्यांक का प्रयोग करना उपयुक्त होता है, इसे सुगमता से ज्ञात किया जा सकता है। जी हाँ बच्चों, जो मध्यांक होता है इसे सु-, सुगमता से ज्ञात किया जा सकता है। मध्यांक मध्यमान की तुलना में कम शुद्ध माप है। जो मध्यांक होता है वह अगर देखा जाए मध्यमान की तुलना में तो ये बहुत ही कम शुद्ध माप होता है। इसके अपेक्षा मध्यांक की अपेक्षा मध्यमान बहुत ही शुद्ध माप होता है।
इसकी गणना अपूर्ण वितरण या विकृत वितरण में भी अधिक उपयोगी होता है। जो अपूर्ण वितरण होता है और वितरण में भी बहुत ही उपयोगी होता है। आगे बढ़ते हैं, आगे हमारा मध्यांक का उपयोग है बच्चों। मध्यांक का उपयोग निम्नांकित परिस्थितियों में करना चाहिए। किन किन परिस्थितियों में हमें मध्यांक का उपयोग करना चाहिए, जैसा कि देख पा रहे हैं, नंबर वन हमारा, जबकि अंकों का वितरण विषम या असामान्य हो। जब अंकों का वितरण विषम हो और असामान्य हो तब हम मध्यांक का उपयोग करते हैं। जबकि किसी वितरण में वास्तविक मध्य बिंदु ज्ञात करना हो तब भी हम मध्यांक का उपयोग करेंगे। जबकि वितरण अपूर्ण हो तब भी मध्यांक का उपयोग करेंगे। जबकि वास्तविक बहुलांक मालूम करना हो तब भी हम मध्यांक का उपयोग करेंगे। और जब प्राप्तांकों के वितरण में एक तरफ सिर्फ छोटे और दूसरी ओर सिर्फ बड़े अंक दिए गए हों, इस समय भी हम मध्यांक का क्या करेंगे, उपयोग करते हैं। जब अधिक शुद्धता और विश्वसनीयता की आवश्यकता होती है, आवश्यकता न हो तब भी हम मध्यांक का उपयोग कर सकते हैं। सांख्यिकीमेंअनुसंधानपद्धति में यह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है बच्चों, ma2ndyearhomescienceResearchmethodsofstatistics वालों। अब हम लोग देखेंगे प्रतिदर्श। यहाँ बच्चों प्रतिदर्श समझना, इस पे मैंने लॉन्ग वीडियो अभी बनाने वाले हैं, जल्द ही इस पे लॉन्ग वीडियो बनाएंगे। शॉर्ट में आप सबको समझाने का प्रयास कर रहे हैं, तो आप सब ध्यान से समझना। प्रतिदर्श, जो प्रतिदर्श होता है वो समष्टि का गठन विभिन्न प्रकार की इकाइयों के सम्मेलन से होता है। समष्टि प्रतिदर्श को बहुधा अनेक भागों में बांट दिया जाता है। इनको समष्टि का भाग या वर्ग कहा जाता है। जो समष्टि होता है उसका भाग एवं वर्ग प्रतिदर्श को ही कहा जाता है। उदाहरण के लिए देख लीजिए, एक उदाहरण देख लीजिए, बहुत ही सामान्य सा उदाहरण। किसी नगर के लोगों की समष्टि को क्या है, किसी नगर के लोगों की समष्टि को उनके सामाजिक अर्थ स्तर के अनुसार चार वर्गों में विभक्त कर दिया जाए। जो सामाजिक आर्थिक स्थिति है, स्तर है, उसी के अनुसार चार भागों में बांट दिया जाए। जैसे एक आ, आप सब वर्ग में जैसे सामान्य वर्ग के हैं, चार वर्ग होते नहीं, उसी प्रकार इन नगर के लोगों को अगर सामाजिक और आर्थिक दृष्टि से चार भागों में बांट दिया जाए तो प्रत्येक भाग में एक या एक से अधिक इकाइयाँ हो सकती हैं। हर एक भाग में, हर एक फैमिली में, जैसे कि हर गांव के पूरे परिवार को बांटा जाएगा नगर के, तो वहाँ पर कई इकाइयाँ, चार इकाइयाँ बनेंगी और चारों इकाइयों में किसी की अधिक होगी, किसी की कम होगी। तो कोई भी इकाई एक से अधिक भागों में सम्मिलित की जा सकती है। ऐसी ही इकाइयों से बने भागों के संघात का नाम जनसंख्या या समष्टि कहा जाता है। जो इन्हीं प्रकार के इकाइयों से बने हुए जन जनसंख्या के भाग होते हैं, संघात का नाम जनसंख्या या समिष्टि कहा जाता है। सामान्य स्थितियाँ में प्रतिदर्श इकाइयों और समिष्टि इकाइयों में अंतर नहीं होता, जैसे अपराधों के समिष्टि में प्रत्येक अपराध समिष्टि की इकाई है और यदि प्रतिदर्श का चयन इन्हीं इकाइयों को लेकर किया जाता है तो प्रतिदर्श की इकाई कभी कभी जनसंख्या या समिष्टि की इकाई से क्या होता है बच्चों, जनसंख्या और समिष्टि की इकाई के रूप में व्यक्ति के होने पर भी समिष्टि का संप्रत्यायन भागों के रूप में किया जाता है। जैसे परिवार की समिष्टि, चौथी कक्षाओं की समिष्टि, गाँव की समिष्टि, विद्यालयों की समिष्टि, इनमें जनसंख्या की इकाई के रूप में व्यक्तियों को न लेकर भागों को लिया गया है। प्रतिदर्श इकाई के रूप में भी इन भागों को लिया जा सकता है और कभी-कभी इन भागों के जो प्रतिदर्श इकाई के रूप में व्यक्तियों को लिया जा सकता है। आई होप आप समझ गए होंगे।